नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं टमाटर के एक पौधा से लगभग 35 से 40 किलो फल कैसे लिया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, आप लोग अगर हमारा वीडियो देखते हैं और आप लोग अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो दोस्तों आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एक लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों जितने भी हमारा पुराना सब्सक्राइबर जो है उनको मालूम है कि हमारा टमाटर का पौधा में एक पौधा में लगभग पैंतीस चालीस किलो फल आता है और आया है। तो दोस्तों हम दिखाएंगे कौन सा variety है, उससे वह जानने से पहले दोस्तों हम आज बात करने वाले हैं खाद के ऊपर, पेस्टिसाइड के ऊपर, यानी कि कीड़े जो लगता है वो उसके ऊपर, और दोस्तों फंगस जो बहुत बड़ा रोल रहता है टमाटर के फसल में। तो दोस्तों इन चारों टॉपिक पर, यानी और एक टॉपिक दोस्तों टॉनिक, इन चारों टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं दोस्तों। पहला है variety और इंसेक्टी यानी इंसेक्ट कंट्रोल, और दोस्तों फंगस कंट्रोल, और उसके बाद है टॉनिक। दोस्तों अगर आप लोग यह चारों यानी चारों टॉपिक जो अगर अच्छी तरीक़ा से आप लोग अगर जान जान जाते हैं तो दोस्तों आप लोग को टमाटर खेती करने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि दोस्तों टमाटर खेती में बहुत ज़्यादा यानी कि उत्पादन ज़्यादा मिलने की वजह से रेट कम भी अगर मिल जाए, रेट कम मिले फिर भी दोस्तों हमें ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा देखने को मिलता है। टमाटर का पौधा में दोस्तों जो फल लगता है दोस्तों बहुत ज़्यादा लगता है, इसी की वजह से जो है टमाटर जो है एक तरह से समझिए तो उसमें पानी ही पानी ही रहता है, जिसके वजह से जो वज़न ज़्यादा देता है, इसी वजह से जो है टमाटर में बहुत अच्छा मुनाफा देखने को मिलता है। तो दोस्तों हम बात कर लेते हैं पहला फूल, यानी कि अगर आप लोग जब टमाटर का नर्सरी लगभग बीस से पच्चीस दिन के बाद जब ट्रांसप्लांट करते हैं और उसके बाद जब पैंतीस से चालीस दिन जब हो जाता है तो टमाटर के पौधा में फूल आना चालू हो जाता है। तो दोस्तों आप लोग को पहले जो है डोज डालना है खाद में, यानी कि खाद में डालना है आप लोगों को। खाद मल में क्या डालना है, पहला लेना है यूरिया लगभग 25 से 30 किलो, और डीएपी लेना है दोस्तों 40 से 50 किलो, और दोस्तों इसी के साथ साथ आप लोग पोटास ले सकते हैं 25 किलो। और दोस्तों इनको मिक्स कर कर अच्छा तरीका से, और आप लोग कोई भी जाइम ले सकते हैं दोस्तों, जैसे कि आगे आपको हमारा यहाँ मिलता है टॉप जाइम और धनजाइम गोल्ड, धनजाइम का जाइम जो आता है, ये जो आप लोग स्क्रीन में देख पा रहे हैं दोस्तों, इन सभी को मिक्स कर कर आप लोग इसी के साथ साथ बोरोन मिला सकते हैं दोस्तों। बोरोन जो कि बोरेक्स के नाम से भी आता है, जो कि फ्लावरिंग लाने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल करता है दोस्तों। टमाटर का पौधा हो या कोई भी अन्य पौधा हो दोस्तों, उसमें फ्लावर लाने में सबसे ज़्यादा अहम रोल निभाता है बोरोन। दोस्तों बोरोन को अब आप लोग कभी नहीं छोड़िएगा। बोरोन जो है लगभग पंद्रह दिन में एक बार स्प्रे भी होना चाहिए, और अगर आप लोग मिट्टी लगा रहे हैं तो दोस्तों उस समय मिट्टी में भी डालकर और आप लोग जो है उसको मिट्टी लगा दीजिए।
तो आप लोग लगभग ये 35 से 40 दिन बाद इसी यही डोज को फिर दोहरा कर आने की दोबारा डाल सकते हैं। दोस्तों ज़्यादा खाद मल देना, देने का कोई ज़रूरत नहीं है। अगर फूल अच्छा चाहिए तो दोस्तों उसको, उसके लिए आप लोग को बोरन और वैरायटी के ऊपर बहुत डिपेंड रहना होगा, क्योंकि दोस्तों बोरन और वैरायटी दोनों अगर एक मिल जाए तो दोस्तों आप लोग का फल यानी कि फ्रूटिंग यानी कि टमाटर जो है ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन देखने को मिलेगा। अगर दोस्तों उसमें मान लीजिए आप लोग वैरायटी लगा लिए दोस्तों, अगर उसमें फूले नहीं ज़्यादा आएगा तो उसमें फल कहाँ से आएगा। तो दोस्तों यह बात बहुत अहम रहता है कि कौन सा वैरायटी में ज़्यादा फूल आता है और ज़्यादा फल सेट होता है। यह वैरायटी आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा, हम लास्ट में वैरायटी के ऊपर बात करेंगे। दोस्तों आप लोग को हम खाद मल बता चुके हैं, यूरिया, डीएपी, पोटास और आप लोग जिंक यह भी डालकर मिक्स कर कर आप लोग मिट्टी चढ़ा दीजिए, मिट्टी लगा दीजिए और इसके साथ आप लोग बोरेक्स भी मिला देते हैं तो बहुत शानदार रिजल्ट देखने को मिलता है। और लगभग चौ यानी कि चौबीस घंटे के बाद आप लोग इसमें जो सिंचाई कर दीजिएगा यह डालने के बाद यह डोज। और दोस्तों अब हम खाद के ऊपर बात कर लिए, अगर आप लोग को लगता है कि खाद में कुछ, खाद मल में कुछ छूट गया है या कोई जानकारी हम नहीं दे पाए हैं तो दोस्तों आप लोग कमेंट करिएगा, हम उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे वो भी डिटेल में। तो चलिए दोस्तों हम बात कर लेते हैं, जब आप लोग का पौधा जो है लगभग पैंसठ से सत्तर दिन का हो जाता है उस समय जो है टमाटर में फल आना चालू हो जाता है। तो दोस्तों उस समय क्या होता है, छोटा-छोटा फल जो है उस समय वो फटने लगता है, क्रैकिंग आने लगता है उसमें। तो दोस्तों वो ना आए इसके लिए आप लोग क्या कर सकते हैं, तो दोस्तों आप लोग बोरॉन और कैल्शियम दोनों को मिक्स यानी कि आप लोग जो मल्टीप्लेक्स का जो चमक का नाम से आता है जिसमें दोनों चीज़ रहता है दोस्तों, इन आप लोगों इसको जो है लगभग पच्चीस से तीस एम एल डालकर पंद्रह लीटर के टंकी में अगर आप लोग स्प्रे करते हैं तो दोस्तों इस पर जो है सौ परसेंट कंट्रोल देखने को मिलेगा। दोस्तों अगर इस समस्या आ रहा है तो आप लोग जो है लगभग पंद्रह पंद्रह दिन पर स्प्रे करते रहिएगा। दोस्तों अगर आप लोग का मिट्टी में जो है कैल्शियम और बोरन का कमी हो जाता है, इसी की वजह से जो है फल फटने का समस्या आने लगता है। तो दोस्तों हम बात कर लेते हैं, अगर आप लोग मिट्टी लगाने के लिए अगर छोटा ट्रैक्टर का यूज़ करते हैं जिससे मिट्टी को जो है थोड़ा भुरभुरा बनाकर और मिट्टी लगाने में ज़्यादा सहायता मिल सकता है। दोस्तों अगर आप लोग ट्रैक्टर के सहायता से छोटा मिनी टेलर से जोत कर अगर मिट्टी लगाते हैं तो दोस्तों दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं फंगीसाइड के ऊपर। दोस्तों आप लोग फंगीसाइड अगर अच्छा से अच्छा डालेंगे तो अच्छा से अच्छा उत्पादन आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि दोस्तों अगर आदमी स्वस्थ रहेगा तभी तो वो तंदुरुस्त रहेगा, इसीलिए अगर पौधा अगर स्वस्थ रहेगा तभी तो वो ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन दे पाएगा। तो दोस्तों इसके लिए आप लोग फंगीसाइड जो है बदल बदल कर स्प्रे करते रहिएगा। दोस्तों कभी कभी आप लोग जैसे करजेट हो गया, एक हफ्ता बाद कभी एम स्टार डाल दिए, कभी एम स्टार टॉप डाल दिए, कभी एग्रोवेट कंप्लीट डाल दिए, कभी एग्रोवेट डाल दिए। दोस्तों इसी तरह आप लोग रोको फंगीसाइड भी डाल सकते हैं। फंगीसाइड में दोस्तों अगर आप लोग झुलसा से, ब्लाइट से, सड़न गलन से बचाना चाहते हैं ठंड का मौसम में टमाटर का पौधा का, आप पौधा पौधा को केवल नहीं दोस्तों फल को भी बचाना चाहते हैं तो यह सब फंगीसाइड जो है बदल बदल कर स्प्रे करते रहना पड़ता है।
तो दोस्तों फंगस जब आप, आपका कंट्रोल से बाहर चला जाता है तो उसके उस समय हम क्या करें? तो दोस्तों उस समय आप लोग नेटिवो नेटिवो जो है लगभग 10 ग्राम आप लोग 15 लीटर की टंकी में डालकर 10 से 12 ग्राम तक डोज बढ़ाकर कर सकते हैं। अगर 10 ग्राम डालकर देखते हैं दोस्तों, अगर डालते हैं तो दोस्तों आप लोग बहुत शानदार रिजल्ट देखने को मिलेगा। कोई भी फंगिस फंगस हो, अर्ली ब्लाइट हो, लेट ब्लाइट हो, एंथ्राक्नोस हो, कोई भी फंगस हो, सभी को एकदम जो है क्लियर कर देगा, सभी फंगस को लॉक कर देगा बिल्कुल। और दोस्तों आप लोग जो है खाद मल डालकर फिर से पौधा जो है रीजनरेट कर कर उसमें ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन ले सकते हैं। तो दोस्तों फंगस और फंगिसाइड के ऊपर बात हो गया है दोस्तों। अगर आप लोग को लगता है कि कोई चीज़ छूट गया है, कोई समस्या आप लोग का है तो कमेंट ज़रूर करिएगा दोस्तों, हम उस पर डिटेल में बात करने का करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों चलिए हम टॉनिक के बारे में बात करते हैं। दोस्तों ये टॉनिक क्या चीज़ है? दोस्तों टॉनिक एक बहुत अच्छा, इससे हमारा पौधा में जो है हार्मोन का जो है एक्टिविटी बढ़ा देता है, जिससे उत्पादन हमें ज़्यादा से ज़्यादा देखने को मिलता है दोस्तों। दोस्तों अगर उस पौधा का क्षमता अगर 20 किलो देने का रिकॉर्ड है तो दोस्तों वो पौधा लगभग 25 किलो फल देगा अगर टॉनिक अगर सही समय में आप लोग डालते हैं तो दोस्तों। दोस्तों अगर आप लोग का वेजिटेटिव ग्रोथ बात ज़्यादा खाली केवल बढ़ रहा है टमाटर का पौधा, तो उस समय आप लोग क्या करेंगे दोस्तों? उस समय आप लोग इओसिन पंद्रह लीटर में पंद्रह एम एल डालकर स्प्रे कर देंगे दोस्तों, आप लोगों को बहुत शानदार रिजल्ट देखने को मिलेगा उस समय। और उससे जो है थोड़ा ग्रोथ रुकेगा और उसके बाद जो है लगभग एक सप्ताह बाद आप लोग जो है धन वर्षा टॉनिक जो है यह इस धन वर्षा को लगभग 25 से 30 एम एल डालकर 15 लीटर के टंकी में अगर स्प्रे करते हैं अच्छा से घोल कर, तो दोस्तों आप लोगों को बहुत शानदार रिजल्ट देखने को मिलेगा। दोस्तों अगर कोई फंगस का अटैक बहुत ज़्यादा है उस समय टॉनिक का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है दोस्तों। पहला फंगस को कंट्रोल कर लीजिए, उसके बाद जो है पौधा को अच्छा तरीका से हष्ट पुष्ट कर दीजिए, उसके बाद जो है फंगस टॉनिक डालिए और उसके बाद जो उत्पादन ज़्यादा से ज़्यादा लीजिए। तो दोस्तों यह तो हुआ फ्लावर लाने के लिए, यानी कि फूल, टमाटर के पौधा में फूल लाने के लिए टॉनिक। तो दोस्तों टमाटर में फल को साइज का बढ़ाने के लिए भी एक टॉनिक आता है दोस्तों, वो है होमोब्रासिनोलॉइड, जो कि गोदरेज का डबल का नाम से आता है दोस्तों। इसका इस्तेमाल करने से आपका टमाटर का साइज जो है बिल्कुल इंक्रीज होगा दोस्तों, लगभग 50 परसेंट जो टमाटर का साइज है बढ़ जाएगा, दो गुना बढ़ जाएगा। अगर दोस्तों वो 50 ग्राम का है तो वो डबल डालने के बाद जो है दोस्तों वो बिल्कुल 100 ग्राम का होगा। लेकिन दोस्तों मेच्योर होने से पहले टमाटर में डालना है डबल, गोदरेज का डबल डालना है, जिससे आप लोग को उपज उत्पादन जो है बड़ा यानी साइज़ में बड़ा बड़ा दिखने को मिले और वजन भी बहुत तगड़ा देखने को मिले। तो दोस्तों हम बात कर लेते हैं अब वैरायटी के ऊपर। तो दोस्तों आप लोग जितने भी यह टमाटर देखिए दोस्तों, यह variety है करण। दोस्तों आप लोग देख पा रहे होंगे स्क्रीन में, यह चैताई सीड का करण है दोस्तों। इसका रिजल्ट यानी कि इसका रिकॉर्ड तोड़ अभी तक कोई रिकॉर्ड तोड़ने वाला variety नहीं बना है दोस्तों हमारा अनुसार से। अगर आपको लगता है कि नहीं इससे भी ज़्यादा कोई वैरायटी उत्पादन दे सकता है तो दोस्तों आप लोग कमेंट करिएगा, हम उसको डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे। दोस्तों यह वैरायटी करण है चैता सीड का, आप लोग को हम बता चुके हैं। दोस्तों अगर आप लोग यह वैरायटी लगाना चाहते हैं तो इसका रेट जो मार्केट रिंग रेट जो है मार्केट में आप लोग को लगभग साढ़े ग्यारह सौ से लेकर बारह सौ रुपये में मिल जाएगा। आप लोग का एरिया के अनुसार रेट कम ज़्यादा भी हो सकता है। तो दोस्तों हम वैरायटी के ऊपर भी बात कर चुके हैं। अगर आप लोग को लगता है कि कोई चीज़ जो है टमाटर के वीडियो में कुछ बातें जो छूट गया है तो दोस्तों आप लोग कमेंट करिएगा, हम उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। और दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है तो दोस्तों एक लाइक ज़रूर करिएगा और नए किसान भाइयों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। जिन लोग नए नए किसान भाइयों जो है टमाटर खेती करना चाहते हैं और उनको सही और सटीक जानकारी नहीं मिल रहा है तो दोस्तों यह वीडियो उनको भेज दीजिएगा, उन्हें उन्हें भी जो है टमाटर खेती करने में थोड़ा मदद मिल सके। तो दोस्तों देर ना करते हुए वीडियो ख़त्म करते हैं। तो अगर आप लोग को लगता है कोई चीज़ छूट गया है तो दोस्तों आप लोग कमेंट करिए। दोस्तों जितने भी नए किसान भाई देख रहा है एक एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।